नमस्कार दोस्तों आज मैं और मेरे सांसत सहयोगी राफेल घोटाले की अगला रहसे और परतें आपके स्मक्ष लेकर उपस्थित हुए हैं अब एक बात साफ है कि खुल गया है राफेल की चोरी का खेल और चौकीदार ने ही किया है पूरा घाल मेल और अब की बार ये रहसे की परतें उजागर हुई हैं ये संसनी खेच तथे आए हैं गोवा से गोवा के मंत्री मंडल में जिस प्रकार से पूरव रक्षा मंत्री और मोजूदा भाजपा के मुख्य मंत्री मनोहर पारिकर जी ने राफेल के रहस्यों का रहस्य उद्गाटन किया ये पूरा वारता लाप उनके मंत्री विश्वजीत राने की बातचीत में अब कैद है और मेरी बात कहने से पहले मैं वो आडियो ये चाहूंगा कि आप स्वयम सुनकर जिसकी प्रतिलिपी आपको हम दे रहे हैं आप स्वयम सुनकर जाए जा लें ये बातचीत है विश्वजीत राने हेल्थ मिनिस्टर गोवा की जाए भी पॉज टीब ड्रतिए लुब्हा जूए जिसकी हुजिझाए ले की बातUSTी कि आपकी तैन्रिटिवकौस नेलेच नेमी सुमनें हेले की संव страх जाए लोगम का देष्व। ये बात लेटा बीड़ें टेन ड्रतिल्फ टीड़ेंन की Okay. Bapu Azimokar was fighting with Sudheen Daudikar because these works are not being done. Apart from that, Chief Winston makes a very interesting statement that I have all the information of Raphael in my bedroom. What is the same? I am telling you, no? Why God? Okay. You should actually make a story and put it because you can actually you can cross-check with somebody who you are close to from within the cabinet. Okay. कर देंस बाइब थे बाइब वाओ जोड़िनी कर देंसे हैं उस जा तो आड फाय ज से लोड़िए जुटी विस फिस ने सूंट्ट रमेड़ जेड़ू कर दो वहाँ रह्न वे वाफिवन्ट कुछवे वहाँ था डिखूश्ट था दूब नचलते शिए नचलते हैं, एज परिखूटे इस दुशन के विद अझारों यह रखाइब रिखूश्ट पूहाँ है इस विजुछ।- श्वाँ पिर्ट्टूश्ट टोग्षू इस नचलते है मैं में अभर साथ कर अःटार य। सुट रखर ही निजहां हो कि अभरी टॉकिमेट रखरोव रखर हैं इड टॉम आंवेखर रखरोडिक रखरोड इंगर रखरोप again for you. He says, and I quote, apart from that, the chief minister makes one interesting statement, that I have all the information of Rafael in my bedroom. The other person is shocked. He says, what are you saying? The minister says, quote, I am telling you. The other person says, my God. The minister says, because this is how you know, this is something which he said, that means he is holding them to ransom. The minister further says, I quote, he said, it is in my bedroom, here only in the flat. The minister further says, I quote, each and every document of Rafael is with me, unquote. Vot. Rafael Ghotalei में अब गोवा की भाजप्पा सरकार के मंत्री ने संसनी खेज और चोकाने वाला खुलासा किया है और भ्रष्टाचार की सारी परतें उजागर कर दी हैं. कुछ दिन पूरव हुई इस हंगामेदार बैठक में गहमा गहमी के बीच जिस प्रकार से गंभीर रूप से एस्वस्थ होने के बावजूद गोवा के मुख्यमंत्री के पद पर पदेन रहे शिरी मनोर पारिकर ने कहा कि उनका कोई कुछ नहीं कर सकता क्योंकि राफेल की सारी फाइले उनके पास हैं उनके बेडरूम में उनके फ्लैट के अंदर मौजूद हैं. राश्ट्रिय सुरक्षा वे राफेल खरीद घोटाले से जुड़े इस पूरे मामले में भाजप्पा के मुख्यमंत्री शिरी मनोर पारिकर वे पूरवरक्षा मंत्री उनका यह कहना राफेल के ब्रश्टाचार के सारे आरोपों की आज पुष्टी करता है कि राफेल में ह पर गडबड जाला है जिसके लिए चौकिदार ही जिम्मेवार है और मैं याद ये भी याद दिलाऊंगा कि जब 10 अप्रेल 2015 को चौकिदार गए थे पैरिस फ्रांस अकेले तो उस समय भी रक्षा मंत्री मनोर पारिकर गोवा में मचली खरीद रहे थे उनके प्रतेनिदी मंडल में उनके डेलिगेशन में देश के रक्षा मंत्री मनोर पारिकर नहीं थे उनके डेलिगेशन में अनिलंबानी थे देश जानना चाहता है हमारे मात्र तीन सवाल है आज नमबर एक शिरी मोदी जी बताईए देश को के शिरी मनोर पारिकर के पास उनके बेडरूम और फ्लैट में राफेल के घोटा लेके कौन से राज दफन है सवाल नमबर दो राफेल की फाइलों में वो कौन सा गड़बड जाला या भ्रष्टाचार है जिस पर चौकीदार परदा डाल रहा है और जिसके खत्रे से आज भी जिनतारों से गोवा की सरकार लटक रही है तीसरा सवाल क्या भ्रष्टाचार की इसी कहानी के चलते चौकीदार संयुक्त संसदिय समीती यानि जॉइंट पार्लियमेंटरी कमेटी की प्रोब से investigation से बच रहे हैं क्योंकि वो भाजप्पा के लोगों को भी जो संसद्य समीती में बहुमत से होंगे उनको राफेल के व्रश्टाचार के फाइल और कागजात नहीं दिखाना चाहते अब साफ है के चौकीदार ही चोर है कोई प्रशन आप पूछना चाहें तो स्वागत है प्रधान मंत्री इसका जबाब दें देश जबाब मांग रहा है राफेल के वो कौन से रहस से हैं राफेल का वो कौन सा गडबड जाला और घोटाला है जो मनोहर पारिकर जी के बेडरूम में फ्लैट में उनके रहस से में बंद है क्या चौकीदार मनोहर पारिकर जी को से इसलिए घबरा रहे हैं क्योंकि वो सारा गडबड जाला और भ्रष्टाचार फाइलों की वो सारी परते और नोटिंग्स जैसा मनोहर पारिकर जी के मंतरी ने बताया उन फाइलों के अंदर बंद हैं जिनकी कौपी मनोहर पारिकर जी के पास है और क्या चौकीदार इसी गडबड जाले और गोटाले के चलते जोईंट पार्लियमेंटरी कमेटी से राफेल गोटाले की प्रोब इन्वेस्टिगेशन नहीं चाहते क्योंकि चाहे भाजप्पा के भी सांसद हो राफेल की फाइले तो आएंगी ही और जब फाइले आएंगी तो गोटाला उजागर होगा ब्रष्टा चार उजागर होगा और चौकीदार पकड़ा जाएगा और इसलिए चौकीदार आज हर सवाल का जबाब देने से बच रहे हैं वो कहते हैं उन पर कोई व्यक्तिगत आरोप नहीं ये है व्यक्तिगत आरोप मोदी जी ये साक्षे और तथ्थे हैं मोदी जी आपके उपर व्यक्तिगत आरोपों के और दूसरा व्यक्तिगत आरोप है जो फ्रांस के राष्ट्रपती फ्रांस्वा होलेंडे ने आप पर लगाया था कि पूरी डील में आपने ये शर्त रखी व्यक्तिगत तोर से कि अने लंबानी को ठेका मिलेगा सरकारी कंपनी से चीम कर तो जहाज खरीदे जाएंगे वरना नहीं इस बात की पुष्टी फ् उस कमरे में थे नहीं फ्रांस्वा होलेंडे थे और अब तो और अब तो आपके पूरव रक्षा मंत्री आपकी राफेल की फाइले लिए बैठे हैं और कहते हैं कि उनका कोई कुछ बिगाड नहीं सकता क्योंकि राफेल की फाइले उनके बेडरूम उनके फ्लैट के अंद बंद हैं उन फाइलों में वो कौन सा गड़बड जाला और भरष्टा चार है जो बंद है आज इस बात का खुलासा संसद और देश दोनों जानना चाहते हैं अरथ्यार चाहते हैं इस बिगाड जालाब नहीं सब्सक्राइब्च्ट करप्र थाफ्ट चेज उजन यह रूंज रू गेस्ट्ट थи फिसल अफेश्थिस अथीन घंत्र, दोल अज़टेश्ट लीज देफ साब agree toए का फिसकर एंड देफींऄ, टाम कारफ्त मिषंवें रूद then why is Mr. Parika keeping those files in his bedroom and threatening everybody that nobody can do anything against him for he has the Rafael files because the secrets are all recorded on the files and the day those files are out as stated by and threatened by Sri Manohar Parika himself then it will be proved what we have always said that Rafael is the biggest scam of India and the person accountable for it is Prime Minister Shri Narendra Modi himself Manohar Parika جی کے پاس جو Rafael کی file ہیں وہ دیش کے سامنے آئیں وہ رہ سے اجاگر ہو اب یہ آوشک ہو گیا ہے کیونکہ ہم نہیں کہہ رہے یہ Manohar Parika جی کے منطری بتا رہے ہیں منطری منڈل کی بیٹھک میں جو ہوا جب انہوں نے کہا ان کا کچھ نہیں ہو سکتا کیونکہ ان کے پاس Rafael کی files ہیں یہ conversation کب کا ہے سر یہ جو پچھلے ہفتے جو cabinet meeting ہوئی ہے گوہ کی اس کا conversation ہے ہم نے آدھرنی امیتر سارے تتھے اور آڈیو آپ کے سمکش رکھ دیئے اب اس بات کا جباب پردھان منطری موڈی جی کو دینا ہے مجھے معلوم ہے کہ وہ پترکاروں کو جباب دینے کے عادی نہیں وہ captive interviews ہی کرتے ہیں پرنتو اب تو اب تو ہر روج Rafael کے رہصے کی نئی پرتیں کھل رہی ہیں تو وہ آگے آئیں اور جباب دیں اور Manohar Parika جی کے پاس جو fileیں ہیں اگر کچھ غلط نہیں ہے تو انہیں ساروجنک کرنے میں اعتراج کیا ہے اور اگر کچھ غلط نہیں ہے تو آج سنسد کے اندر میرے سنسد ساتھیوں کے سمکش کہیں کہ وہ JPC کی جانچ کے لیے تیار ہیں دودھ کا دودھ پانی کا پانی سامنے آ جائے گا جی بلکل نہیں Congress Joint Parliamentary Committee سنیوغ سنسدیے کمیتی سے جانچ کی اپنی مانگ پر अडिग ہے وہ پرنتو سنیوغ سنسدیے سمیتی کی جانچ کی ضرورت کیوں وہ سارے تتھے آج Congress Party کے अध्यक्ष और नेतागण سنسد کے پटल पर रखेंगے क्योंकि केवल और केवल इस पूरे गोटाले की جانچ Joint Parliamentary Committee कर सकती है जो सारे तथे भी मंगा सकती है जो राफेल के वो सारे रहसे जिसके राजदार तथा कथित तरीके से अब शिरी मनोहर पारिकर भी है जो उनके कथित बयान में सामने आ रहा है जैसा उनके मंत्री ने कहा तो वो सारे तथे सामने आएंगे साक्षे आएंगे सब को बुलाया जाएगा एविडेंस रेकॉर्ड होगा प्रधान मंत्री को JPC के सामने जाना पड़ेगा और घोटाला और गढबड जाला सामने आ जाएगा तरीके सारे याजाँ सारे राणी जी किसे बात करने है तरीके सारे जाएगा He is speaking to another person whose confidentiality we have deliberately kept confidential, I mean whose identity I have kept confidential that's why you will find the copies that I am serving you I have written X Sir, Mr. Yashvan Sena, Arun Chauri and Prashan Bhushan are all set to move to the Supreme Court प्रभ जूब पराप्ल एता मैं परेव जोज़ू गार भाव झाल जुटुटू। into the Rafal scam on account of the fact that Supreme Court cannot have access and they were not given access to the Rafal files where benchmark price was changed, where a 30,000 crore was snatched away from HAL public sector undertaking and given to Mr. Ranyal Ambani's company which is a 12-day-old company. The justification for reducing 126 aircraft to 36 why was cabinet committee on security approval not taken why was defence procurement procedure violated how was corruption happening at every step in the rafael scam in order to fix the deal all these are matters of evidence and documents which were neither before supreme court nor can they go before it and that's why we have maintained jpc is the only way forward but anybody is free to move the supreme court it's a democratic country this is the view of the jpc today the report will be sent in 10 days we will see the files, the saksha, the president, the president, the manhuar parikar ji ko bulayenge, anil ambani ji ko shayad summon kareenge, h.al.ke pramuk ko bulayenge, nirmala sitar aman ji ko bulayenge, ds dhin me sara maamilie ka pita shep ho sakta hai, is liye, یہ un bharatiye janta party ka argument hai, that the rafael scam is getting unveiled by the day prime minister does not want to share the various facets of the rafael scam with his own party members for in jpc majority will be nda and bjp and this conversation today now further cements our demand for jpc let prime minister come forward and tell what are those secrets bungling corruption malfeasance and scam that exists in the rafael files which are being now held a copy of which is being now held by the then defense minister and present chief minister shirimanohar parika does it not establish ke dal mein kala nahi puri ki puri dal kali hai thank you